nagpur जिले के मनसर, देवरी, खुरसापार, केलवद चेक पोस्ट पर आरटीओ द्वारा बड़ी मात्रा में अवैध वसूली की जाती है, जिसका विरोध करते करते बंटी शेलके द्वारा आमरण अनशन भी किया गया और 5 जून को भी आमरण अनशन किया जाएगा। ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिषद के दौरान बंटी शेलके द्वारा दी गई है। आरटीओ द्वारा nagpur शहर जो आए दिन हजारों गाड़ियों की आवाजाही का मार्ग है, वह एक लूट और खसोट का अड्डा बनकर रह गया है। रोज प्रतिदिन मनसर, देवरी, खुरसापार, केलवद चेक पोस्ट भ्रष्टाचार का मुख्य द्वार बन गया है। ऐसे आरोप बंटी शेलके द्वारा आयोजित पत्र परिषद के दौरान लगाए गए हैं। शेलके द्वारा कहा गया, जहां देश भर में इतनी महंगाई है, पेट्रोल डीजल के दाम आसमान छू रहे हैं, वहां आरटीओ प्रशासन की अवैध वसूली से आम जनता त्रस्त हो चुकी है। साथ ही वे बोले, nagpur शहर के चेक पोस्ट देश भर की गाड़ियों के आवाजाही के मुख्य रास्ते हैं और वहां आरटीओ प्रशासन खुलेआम लूट कर रहा है। साथ ही वैध पैसे के ऊपर अवैध वसूली भी की जा रही है। इसी के लिए जनता के इस त्रस्त हालात के विरोध में जब मैंने और मेरे nagpur युवा कांग्रेस के साथियों ने आवाज उठाई और मांग की कि अवैध वसूली पर रोक लगाई जाए, तो मुझे और मेरे साथियों को 7 दिन के लिए कारावास में डाल दिया गया। लूट और चोरी पकड़ी न जाए, कैमरे के सामने उसके लिए आरटीओ प्रशासन ने गाड़ियों को घुमाकर एक साथ की जगह पर वसूली का अड्डा बनाया है, जहां पर कोई निगरानी नहीं है और ना ही कोई कैमरा, जिसके चलते वह स्थानीय जमीन जो किसी अन्य कार्य हेतु उपयोग में आ सकती है उसको एक अवैध वसूली का केंद्र बनाया जा रहा है। ऐसा भी आयोजित पत्र परिषद के दौरान शेलके द्वारा कहा गया है।
से अवैध वसूली यहाँ से की जाती है, मनसर चेक पोस्ट से, देवरी चेक पोस्ट से और तमाम अलग अलग चेक पोस्ट से। तो हमारी भी कहीं ना कहीं पर हमारी आवाज़ जो है, आवाज़ जो है बंटी और आपकी जो सभी साथी आप आवाज़ उठाओ। 20 अप्रैल को गए मनसर चेक पोस्ट पर जाने के बाद में अनिल कपूरिया नाम का वहाँ पर आरटीओ का अधिकारी था। आरटीओ का अधिकारी रहने के बाद में वहाँ पर ऑन ड्रेस नहीं था बरमूडे। वहाँ पर जाने के बाद में वहाँ पर ये पता चला कि वहाँ पर लीगली अगर देखा जाए तो वहाँ पर आरटीओ का क्लर्क, आरटीओ के प्यून, आरटीओ के राइटर और खुद आरटीओ, ये चारों, ये चारों जो गवर्नमेंट के सरकारी जो अधिकारी है, सरकारी अधिकारी वहाँ पर जो है ये ऑन ड्रेस रहना चाहिए। ऑन ड्रेस ये लोग रहते नहीं, ये लोग बरमूडा पहन के रहते हैं, ये लोग पिकनिक वहाँ पर मनाते हैं। गृह मंत्रालय जो है राष्ट्रवादी कांग्रेस की तरफ में हमने सरकार से ओर से किसी भी प्रकार की हमें वहाँ पर अनुमति दी नहीं, अनुमति दी नहीं, इसलिए वहाँ पर मैं अनशन पर बैठा। अनशन पर बैठने के बाद में 150 लोगों को वहाँ पर हमला तक आया। हमला तक आने के बाद में कहीं ना कहीं पर मेरे साथ में मेरे छोटे साथी थे, nagpur से 200 किलोमीटर की दूरी पर हम लोग बैठे थे, इसलिए समझदारी दिखाते हुए हमने अपने आपस के साथियों के साथ चर्चा कर कर और पूरे महाराष्ट्र के अंदर में 26 तारीख से लेकर तो 29 तारीख तक पूरी तरीके से अवैध वसूली बनती और 26 तारीख से लेकर कल तक मनसर, खुरसापार, देवरी और केळवद इन चारों चेकपोस्ट पर अवैध वसूली बनती। कम से कम 25 से 30 करोड़ रुपए का नुकसान अवैध पैसा भ्रष्ट अधिकारियों ने कमाया नहीं। मेरा स्पष्ट आरोप है।
इस अवैध वसूली के विरोध में जब तक आरटीओ प्रशासन लूट को बंद नहीं करता है और साथ ही भ्रष्ट अधिकारियों के विरोध में कार्रवाई नहीं होती है, तब तक युवा कांग्रेस के साथ ही अनशन पर बैठेंगे, ऐसी जानकारी बंटी शेलके द्वारा दी गई है। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS nagpur।